हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम mahila supervisortyari की जो हमारी योजना वाला जो कोर्स चल रहा था उसका पांचवा भाग करने वाले हैं। आज जो वीडियो कराने वाली हूँ ना, वो योजनाओं का ये समझ लीजिए सार है। मतलब जब मैं योजना वाला जो टॉपिक आप लोगों को पढ़ाने के लिए पूरा जो तैयार कर रही थी, उसमें ये मिशन शक्ति योजना मुझे मिला था। फिर मुझे याद आया कि यही पेपर मैंने आपको कुछ पेपर मैंने आपको छत्तीसगढ़ सुपरवाइज़र का कराया था, तो वहाँ की जो सारी योजनाओं के जो प्रश्न थे वो इसी वाली योजना के अंतर्गत आए थे। मतलब मिशन शक्ति को क्या हुआ, अलग अलग दो पार्ट में बांटा है, संबल और सामर्थ्य। अब संबल योजना के अंतर्गत कुछ योजनाएँ हैं, कुछ योजनाएँ सामर्थ्य योजना के अंतर्गत हैं, है ना। तो दोनों के ही पार्ट मिला के जो महिला सशक्तिकरण की योजनाएँ हैं वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगी और वहीं से ही आपके सारे प्रश्न बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारी एल सीरीज़ का पांचवा भाग है। योजनाओं के इसके पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। योजना बहुत ज़्यादा मेन रोल जो प्ले करता है आपका जो सुपरवाइज़र के एग्ज़ाम में, क्योंकि मेनली वहीं से ही सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमारी कुछ योजनाएँ हो चुकी थी, उसके बाद हमारा अगले है ये महिला सशक्तिकरण मिशन। महिला सशक्तिकरण मिशन हमारी ये तेईसवीं योजना है। इसके पहले बाईस योजना हम कर चुके थे। जो चौबीसवीं योजना है उसमें हम मिशन शक्ति पढ़ेंगे। मिशन शक्ति को हम पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, उसमें क्या क्या है, किस किस के बारे में बात की गई है, सारे फैक्ट पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ लेते हैं महिला सशक्तिकरण मिशन। तो ये जो महिला सशक्तिकरण मिशन था ये आरंभ कब हुआ था, सबसे पहले आपको डेट याद रखनी है। पंद्रह अगस्त 2011 को महिला सशक्तिकरण मिशन याद आया था। कब आया था? राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण मिशन कब आया? तो राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण जो मिशन आया था वो 2011 में आया था। उद्देश्य क्या था इसका? महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण सुनिश्चित करना, मतलब महिलाओं को आर्थिक रूप से सुदृढ़ करना, महिलाओं को आर्थिक रूप से मदद करना, ये इसका उद्देश्य था महिला सशक्तिकरण मिशन का। कब आया था ये? 2011 में ये मिशन आई थी। यह सुनिश्चित करना कि महिलाओं के खिलाफ जो उत्तरोत्तर जो हिंसा हो रही है वो समाप्त हो। उत्तरोत्तर मतलब लगातार जो हिंसा हो रही है उसको समाप्त करना, स्वास्थ्य और शिक्षा पर जोर देना और महिलाओं का सामाजिक सशक्तिकरण सुनिश्चित करना। इसमें इसकी मेन जो योजना थी जो महिला सशक्तिकरण की, कि जितने भी मंत्रालय हैं जो महिला से महिलाओं से संबंधित काम करते हैं उनका समन्वय करना। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इनमें से कौन सी योजना विभिन्न मंत्रालयों और संगठनों में समन्वय स्थापित करती है? तो यही योजना करती है। कौन सी? महिला सशक्तिकरण योजना ही विभिन्न मंत्रालयों में समन्वय स्थापित करती है। विभिन्न योजनाओं और कार्यक्रम के तहत लाभ की मांगों को बढ़ावा देने के लिए जागरूकता अभियान भी ये संचालित करती है। इसके लिए जिला, तहसील और गांव स्तर पंचायत भागीदार होते हैं। ये जो महिला सशक्तिकरण योजना है इसको हम एन एम ई डब्ल्यू बोलते हैं। एन एम ई डब्ल्यू इसको बोलते हैं। एन, एन का मतलब यहाँ पे राष्ट्रीय हो जाता है, राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण। ई का मतलब यहाँ एम्पावरमेंट हो जाता है और डब्ल्यू का मतलब वुमन हो जाता है।
ये महिला और बाल विकास मंत्रालय के साथ साथ दूसरे मंत्रालयों और कार्यक्रमों के बीच समन्वय जारी करती है और सबको प्रयासरत करती है कि ये महिलाओं के कल्याण के लिए आगे आए। इसका मंत्रालय कौन सा है? महिला बाल विकास मंत्रालय। अब आ गई है ये योजना, that is very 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 important योजना, मतलब यहीं से ही सारे फैक्ट पूछे जाएंगे। आप देखिएगा, मैं आगे बताऊंगी, आपको लगेगा कि कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो, सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि जो मिशन शक्ति योजना है वो कब आरंभ हुई थी। तो मिशन शक्ति योजना आरंभ हुई थी 1 अप्रैल 2022 में। कब आरंभ हुई मिशन शक्ति योजना? 1 अप्रैल 2022 में आरंभ हुई है। याद रखना, कोविड के बाद ये आरंभ हुई थी। बहुत सारी योजनाओं का इसको इसमें मर्ज कर दिया था। मिशन शक्ति के जो मापदंड हैं, मानदंड है, वो कब से लागू हुए? 1 अप्रैल 2022 से। सबसे महत्वपूर्ण फैक्ट अपने दिमाग में याद रख लो कि मिशन शक्ति योजना कब आरंभ हुई थी? 1 अप्रैल 2022 से आरंभ हुई थी। इसका उद्देश्य क्या था? हिंसा से जो प्रभावित महिलाएं हैं, संकटग्रस्त महिलाएं हैं, उनको तुरंत तत्काल देखभाल प्रदान करना, संरक्षण, हिंसा पीड़ितों के बचाव के लिए पुनर्वास संस्थान स्थापित करना, कोई दहेज से पीड़ित महिला है, घरेलू हिंसा से पीड़ित है, यौन उत्पीड़न से पीड़ित है, सामाजिक बुराइयों से लड़ नहीं पा रही है, लैंगिक असमानता से पीड़ित है, सरकारी योजनाओं से वंचित है, तो उसको कानूनी प्रावधानों के बारे में जागरूक करना। इसमें भारत की सरकार की विभिन्न योजनाओं के महिला के द्वारा महिला सशक्तिकरण किया जाता है। मिशन शक्ति की दो उपयोजनाएं, अब आपसे ये ऑब्जेक्टिव में पूछेंगे इनमें से कौन मिशन शक्ति की उपयोजना है, तो ये आपको याद रखना है, दो उपयोजना है मिशन शक्ति की, एक है संबल और दूसरी है सामर्थ। इन दोनों उपयोजना के अंतर्गत बहुत सारी योजना आती हैं। इसके बाद डायरेक्ट अपन वहीं पे चलेंगे कौन कौन सी योजना आती हैं। आपको याद रखना है कि मिशन शक्ति की दो योजना है, एक है संबल, दूसरी है सामर्थ। संबल क्या करती है? जो संबल है वो महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित है। संबल क्या है? संबल योजना महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित है और वहीं सामर्थ्य जो है वो महिलाओं के सशक्तिकरण से संबंधित है। महिला शक्ति की दो योजनाएं हैं, उपयोजनाएं हैं, कौन कौन सी? एक तो है संबल और दूसरी है सामर्थ्य। जो संबल योजना है वो क्या करती है? सुरक्षा प्रदान करती है, और जो सामर्थ्य योजना है वो क्या करती है? वो सशक्तिकरण प्रदान करती है। दोनों ही फैक्ट याद रखना, संबल मतलब सुरक्षा और सामर्थ्य मतलब, संबल में कौन कौन सी योजना आ जाएंगी जो महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करती हैं, और सामर्थ्य में कौन कौन सी योजना आ जाएंगी जो महिला को सशक्तिकरण को बढ़ावा दे रही हैं। संबल उपयोजना के घटकों में नारी अदालत के एक नए घटक के साथ वन स्टॉप सेंटर, महिला हेल्पलाइन, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये ये पूर्ववर्ती योजनाएं शामिल हैं। इसके अलावा यह योजना समाज और परि जो परिवार के भीतर को लैंगिक उत्पीड़न होता है, वैकल्पिक विवाद होते हैं, उनके समाधान में भी काम करता है। याद रखो ये वन स्टॉप सेंटर किसका भाग है? संबल उपयोजना का। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ किसका भाग है? संबल उपयोजना का। महिला हेल्पलाइन किसका भाग है? संबल उपयोजना का। ये ये सुपरवाइजर में पूछा, वो छत्तीसगढ़ सुपरवाइजर के एग्जाम में ये पूछा गया है, इसलिए बोल रही हूँ ये यहाँ भी पूछा जाएगा। इसलिए इस योजना को बिल्कुल आप एक वीडियो को एक से दो बार देखिएगा जिस तक जब तक ये आपको याद ना हो जाए। न्याय को बढ़ावा देने का काम करेगी। सामर्थ्य उपयोजना में सामर्थ्य उपयोजना क्या काम कर रही है? महिला को सशक्तिकरण प्रदान कर रही है। इसमें उज्ज्वला आ जाएगा, स्वाधार गृह आ जाएगा, छात्रावास आ जाएंगे। इसमें जितने भी क्रैच योजना के अंतर्गत जो आईसीडीएस के तहत प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है वो इसमें आ जाएगी, है ना। और ये महिला सुरक्षा संरक्षण व महिला सशक्तिकरण हेतु एक अम्ब्रेला मिशन है, जिसमें उस इसका उद्देश्य क्या है? महिलाओं को अल्पकालिक और दीर्घकालिक सुरक्षा और देखभाल प्रदान करना। ये हम बात पहले इसको अब देखो, ये मिशन शक्ति, ये मिशन शक्ति के दोनों घटक पढ़ो। देखो सबसे पहले आ गया संबल योजना। संबल योजना में कौन कौन सा आ जाएगा? एक तो वन स्टॉप सेंटर आ जाएगा संबल योजना में, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाया जाएगा और महिला हेल्पलाइन आ जाएगी। ये किस में आ जाएगी? संबल योजना में। संबल योजना क्या प्रदान करती है? संबल योजना सुरक्षा प्रदान करती है। उसके बाद आ जाएगा सामर्थ्य योजना। सामर्थ्य योजना में क्या क्या आ जाएगा? सामर्थ्य योजना क्या प्रदान कर रही है? सामर्थ्य जो योजना है वो महिला का सशक्तिकरण कर रही है। इसमें कौन कौन से घटक आ जाएंगे? प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, hub for empowerment of women, Shakti Sadan, Sakhi Niwas और आंगनवाड़ी सहपालना। ये किस में आ जाएंगे? ये सामर्थ्य उपयोजना में आ जाएंगे। अब हम इन सब पूरे बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप ये याद रखो कि मिशन शक्ति में कौन कौन से घटक आ जाएंगे? वन स्टॉप सेंटर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और महिला हेल्पलाइन। सामर्थ्य उपयोजना में कौन कौन आ जाएगा? प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, hub for empowerment of women, Shakti Sadan, Sakhi Niwas, anganwadi सहपालना। ये सारे फैक्ट आ जाएंगे। सामर्थ्य किसके लिए है? सामर्थ्य सशक्तिकरण के लिए है और संबल किसके लिए है? संबल सुरक्षा के लिए। फ्रेंड्स ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपने आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सअप पर सेव नहीं कराया है तो इस नंबर पर हाई लिख कर भेज दीजिए और अपना नंबर मेरे पास सेव करा दीजिए ताकि आपको महत्वपूर्ण अपडेट मिलता रहे। साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे व्हाट्सअप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर की लिंक भी मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा। akanksha 1957 मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।
यहाँ भी आपको मोर अपडेट मिल जाए मिल जाएगा। एक और खुशखबरी है आप लोगों के लिए कि पहले हमारे जो, हमारा जो ऑनलाइन पैकेज रहता था जिसमें आपको डेली टेस्ट मिलते थे, डेली पीडीएफ मिलती थी और डेली आपको टॉपिक कवर कराया जाता था, कोई भी एक टॉपिक का डेली टारगेट रहता था, वो आपको केवल हमारे नोट्स के साथ सुविधा मिलती थी। लेकिन अब अगर आप नोट्स नहीं लेना चाहते हैं तो अब आप हमारा जो ऑनलाइन ग्रुप अकेले भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक जैसे कि चौदह सौ निन्यानवे का हमारा ऑफलाइन जो ऑर्डर होता था जिसमें आपको घर पे नोट्स मिलते थे, सेवन बुकलेट मिलती थी और साथ में आपको online group, daily test series, daily PDF मिलती थी, हमारी सारी वीडियोस की पीडीएफ मिलती थी, सारा कुछ मिलता था फ्री वहाँ पर। अब अगर आप इस अगर आप केवल ऑनलाइन ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो चौदह सौ निन्यानवे का आप हाफ कर दीजिए, तो चौदह सौ निन्यानवे के आप हाफ प्राइस में हमारा केवल ऑनलाइन ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको दो टेलीग्राम ग्रुप और एक पेड व्हाट्सएप का ग्रुप मिलेगा। टेलीग्राम में एक टेस्ट ग्रुप मिलेगा जहां पर रेगुलर टेस्ट होते हैं और डेली हम व्हाट्सएप पर डेली तैयारी कराते हैं। आज हमने विटामिन सी और विटामिन बी ट्वेल्व की तैयारी ग्रुप में कराई है, जहां जो क्या होते हैं, इनका नाम क्या होता है, कहाँ पे होते हैं और इनके बारे में इम्पोर्टेंट जो फैक्ट होते हैं, एडवांस लेवल के क्वेश्चन होते हैं। इसके अलावा इनकी मात्रा शरीर की विभिन्न उम्रों में, शरीर की विभिन्न अवस्थाओं में क्या-क्या होती है, ये पढ़ा है। कल जो टॉपिक है, कल नेतृत्व की थ्योरी दी है ग्रुप में, नेतृत्व वाला टॉपिक का टेस्ट होगा। तो इस प्रकार से हम एक पर्टिकुलर टॉपिक तैयार करवाते हैं। तो जो लोग भी केवल ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, हमारे नोट्स नहीं लेना चाहते, वो ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। जो केवल नोट्स भी मंगाना चाहते हैं, जिनके पास नोट्स भी नहीं है, वो नोट्स और ग्रुप दोनों से जुड़ सकते हैं। ये सारी वीडियोस की जो पीडीएफ है सारी वहीं पे पहुंचाई जाएंगी। अब हम योजना के बारे में पढ़ लेते हैं। अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि मिशन शक्ति जो है वो अप्रैल 2022 में आ गई थी और जुलाई में इसको प्रारंभ कर दिया था। महिला सुरक्षा संरक्षण व महिला सशक्तिकरण हेतु यह एक अम्ब्रेला योजना है। अम्ब्रेला का मतलब क्या होता है, वो हमको एक संरक्षण प्रदान करता है। वैसे ही ये योजना क्या करती है, महिलाओं को संरक्षण प्रदान करती है। उद्देश्य क्या है, महिलाओं और बालिकाओं का अल्प व दीर्घकालिक सेवाओं के द्वारा देखभाल, सुरक्षा व विकास करना। मिशन शक्ति की दो योजनाएं अभी हमने पढ़ा, एक संबल और एक है सामर्थ्य। संबल उपयोजनाओं में महिलाओं की सुरक्षा के लिए सबसे पहला दिया है वन स्टॉप सेंटर, जिसको हम ओ एस सी भी बोलते हैं। महिला हेल्पलाइन, जिसको हम डब्ल्यू एच एल भी बोलते हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जिसको वी वी पी भी बोलते हैं, कि मौजूदा योजना को संशोधनों और नारी अदालत को एक नए घटक के साथ शामिल किया गया। ये क्वेश्चन पूछेंगे आपसे कि संबल योजना में किस एक घटक को अभी हाल ही में शामिल किया गया है, तो संबल योजना में नारी अदालत को शामिल किया है। मिशन शक्ति के अंतर्गत जो संबल उपयोजना है उसमें किसको शामिल किया गया एक नए घटक के रूप में, तो उसमें नारी अदालत को एक नए घटक के रूप में शामिल किया गया है। सामर्थ्य उपयोजना में कौन-कौन सी योजनाएं आ जाएंगी? प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, hub for empowerment of women, Shakti Sadan, Sakhi Niwas Grih निवास एवं पालना आंगनवाड़ी सह झूला घर आदि योजनाएं इसमें शामिल हैं। किसमें? सामर्थ्य योजना में। और संबल योजना में वन स्टॉप सेंटर, महिला हेल्पलाइन, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और एक और आ गया है नारी अदालत, वो भी कहाँ होगी? संबल योजना में होगी। संबल योजना के बारे में पढ़ें तो इस उपयोजना के अंतर्गत त्वरित सेवा के माध्यम से सुरक्षा के घटक जैसे वन स्टॉप सेंटर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एवं महिला हेल्पलाइन शामिल किए गए हैं। इसके लिए भारत सरकार द्वारा 100% वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। बहुत महत्वपूर्ण है ये, आपसे पूछेंगे कि जो मिशन शक्ति योजना है उसके अंतर्गत संबल योजना में कितना प्रतिशत अनुदान केंद्र सरकार द्वारा दिया जाता है? पचास प्रतिशत, सौ प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत। तो आपको याद रखना है कि संबल जो योजना है उसमें सौ प्रतिशत अनुदान जो है, सौ प्रतिशत वित्तीय सहायता कौन प्रदान करता है? सौ प्रतिशत वित्तीय सहायता केंद्र सरकार प्रदान करती है। संबल योजना में कौन कौन सी योजना आ जाएंगी जिसको ये प्रदान करती है? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आ जाती है, वन स्टॉप आ जाती है, नारी अदालत आ जाती है, महिला हेल्पलाइन आ जाती है। दूसरा है सामर्थ्य योजना। इस उपयोजना में दीर्घकालिक सेवा प्रदान की जाती है। देखो संबल योजना में अल्पकालीन सुरक्षा प्रदान की जाती है और सामर्थ्य जो योजना है उसमें क्या होता है? दीर्घकालीन सेवा प्रदान की जाती है। इसके माध्यम से महिला सशक्तिकरण के घटक कौन है? Hub for empowerment of women, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, शक्ति सदन, सखी निवास, आंगनवाड़ी सह पालना शामिल है। इनके लिए केंद्र सरकार कितना देता है? साठ प्रतिशत देता है और राज्य सरकार कितना देती है? चालीस प्रतिशत। संबल योजना में हमने क्या पढ़ा कि पूरा का पूरा हंड्रेड प्रतिशत कौन देता है? केंद्र सरकार देती है। लेकिन सामर्थ्य योजना में क्या होता है? साठ प्रतिशत केंद्र सरकार देती है और चालीस प्रतिशत राज्य सरकार देती है। याद रखना संबल योजना में क्या है? संबल योजना में हंड्रेड प्रतिशत केंद्र सरकार वित्त सहायता प्रदान करती है और सामर्थ्य योजना में क्या है? साठ प्रतिशत केंद्र देता है और चालीस प्रतिशत राज्य देता है। ये याद रखना है, ये भी आपका इम्पोर्टेंट होगा। ये सब हम किसके अंतर्गत पढ़ रहे हैं? मिशन शक्ति के अंतर्गत। अब जो सखी निवास है ये किस में आता है? ये सामर्थ्य योजना में आता है। क्या है सखी निवास? सखी निवास को ही हम बस महिला वसति गृह बोलते हैं। सखी निवास को ही क्या बोला जाता है? महिला वसति गृह बोला जाता है। इसके बारे में पढ़ लेते हैं। कामकाजी महिलाओं को अपने मूल स्थान से बाहर सुविधाजनक व सुरक्षित आवास की सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से भारत सरकार के सहयोग से ये सखी योजना संचालित है। सखी योजना के अंतर्गत ही क्या आता है? महिला वसति गृह आता है। ये कामकाजी महिलाओं को भोजन की सुविधा के साथ उनके छोटे बच्चों के लिए दिवस देखभाल केंद्र की व्यवस्था की गई है। मतलब दिन में देखभाल, अगर महिलाएं बाहर जाती हैं, अपने बच्चे को नहीं संभाल पाती हैं, तो महिला वसति गृह में अपने बच्चे को छोड़ सकती हैं।
इसके अतिरिक्त जिला दंडाधिकारी की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा प्रबंधन एवं निगरानी की जाती है। ये भी आपसे पूछ सकते हैं, महिला वसति गृह की जो निगरानी की जाती है वो किसकी अध्यक्षता में की जाती है? जिला दंडाधिकारी जो होता है उसकी अध्यक्षता में की जाती है। सखी निवास की जो व्यवस्थाएं हैं सुचारू रूप से करने हेतु स्टाफ में एक अधीक्षिका होती है, कार्यालय सहायक होती है, केयर टेकर होता है, रसोईया होता है एवं गार्ड कार्यरत होता है। मध्य प्रदेश में वर्तमान में दो सखी निवास हैं, एक तो है भोपाल में और एक है इंदौर में। तीसरा सखी निवास एक और इंदौर में भी बनना बन रहा है, जिसका निर्माण अभी मतलब दो इंदौर में हो जाएंगे और एक भोपाल में आ जाएगा। तो यहाँ की जो महिलाएं हैं, जो वर्किंग वुमेन हैं, वो अपने बच्चे को यहाँ पर छोड़ सकती हैं और ख़ुद भी अगर चाहें तो यहाँ पर रह सकती हैं। अगला है, अगला भी ये भी सामर्थ्य योजना के अंतर्गत है, एच ई डब्ल्यू जिसको बोलते हैं, hub for empowerment of women, महिला एवं बाल विकास मिशन शक्ति के अंतर्गत संचालित किया जा रहा है। महिलाओं के लिए संचालित योजनाओं एवं कार्यक्रम के समन्वय के लिए राज्य एवं जिला स्तर पर यह एक प्रोजेक्ट या निगरानी इकाई का प्रावधान किया है। स्टेट हब केंद्र सरकार एवं जिला हब से समन्वय कर तथा जिला स्तर पर जिला hub for empowerment of women की अंतर्विभागीय समन्वय करेंगे। इसका उद्देश्य क्या है जो hub for empowerment of women है? शासन शासन द्वारा जितनी भी योजनाएं संचालित की जाती हैं उसकी जानकारी महिलाओं को प्रदान करना, महिलाओं का सशक्तिकरण करना, उनका विकास करना, स्वास्थ्य, शिक्षा, कैरियर, व्यावसायिक परामर्श, वित्तीय समावेशन, उद्यमिता को जोड़ना, कामकाजी महिलाओं के लिए सुरक्षा सुनिश्चित करना, प्रत्येक स्तर पर सरकारी जो पदाधिकारी हैं उनको संवेदनशील बनाना और उनकी क्षमता में वृद्धि करना, पंचायत हुए, स्कूल हुए, आंगनवाड़ी केंद्रों, ग्राम स्तरीय संस्थानों के कामकाज में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाना, ग्रामीण ग्राम सभा की बैठकों में भाग लेने के लिए महिलाओं को प्रोत्साहित करना, ये hub for empowerment of women का उद्देश्य है। ये hub for women आप एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन किस में आता है? ये सामर्थ्य उपयोजना में आता है मिशन शक्ति के। अगला जो आता है शक्ति सदन आता है। शक्ति सदन भी किस में आता है? वही मिशन शक्ति की सामर्थ्य उपयोजना में ही शक्ति सदन के बारे में बात की गई है। भारत सरकार द्वारा जारी मिशन शक्ति के दिशा निर्देशों के अनुसार स्वाधार योजना एवं उज्ज्वला योजना का विलय कर दिया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आपसे पूछेंगे कि जो मिशन शक्ति की दिशा के अंतर्गत एक शक्ति सदन नाम से एक नवीन योजना आई है। ये जो शक्ति सदन योजना है इसमें किन दो योजनाओं का विलय किया है? तो शक्ति सदन जो योजना है उसमें स्वाधार योजना एवं उज्ज्वला योजना का विलय किया है। शक्ति सदन में किसका विलय किया है? स्वाधार योजना एवं उज्ज्वला योजना का विलय किया है और उसको उस शक्ति सदन नाम दिया है। ये कब से लागू किया गया? चौदह जुलाई दो हज़ार बीस बाईस से। तो शक्ति सदन में कि कौन सी दो योजना मर्ज की गई हैं, कौन सी दो योजना विलय की गई हैं? एक तो स्वाधार योजना की गई है और एक उज्ज्वला योजना की गई है। अब स्वाधार जो गृह है उसको शक्ति सदन के नाम से जाना जाएगा। पहले जो स्वाधार गृह थे नाम से जाना जाता था उसको किस नाम से जाना जाएगा? उसको शक्ति सदन के नाम से जाना जाएगा। योजना के संचालन में भारत शासन एवं राज्य शासन का जो वित्तीय अंश है वो कितना होगा? साठ अनुपात चालीस होगा। मतलब साठ भाग कौन देगा? केंद्र देगा और चालीस भाग कौन देगा? राज्य सरकार देगा। मतलब सौ रुपये अगर दे रहे हैं इस योजना को तो साठ रुपये केंद्र देगा और चालीस रुपये कौन देगा? राज्य देगा। तो अब जो स्वाधार गृह है उसको किस नाम से जाना जाएगा? शक्ति गृह, शक्ति सदन के नाम से जाना जाएगा। इस शक्ति सदन में किन दो योजनाओं का विलय किया है? एक तो किया है उज्ज्वला का और दूसरा किसका किया है? स्वाधार का। इन दो योजना का इसमें विलय किया है। शक्ति सदन किसमें आता है? सामर्थ्य योजना में आता है। शक्ति सदन में उन जरूरतमंद महिलाओं को अधिकतम तीस जरूरतमंद महिलाएं क्या कर सकती हैं? अधिकतम तीन वर्ष तक निवास कर सकती हैं। शक्ति सदन में महिलाएं कितने मतलब जिन महिलाओं के पास गृह नहीं है वो कितने वर्ष तक रह सकती है? एक महिला तीन वर्ष तक रह सकती है, लेकिन अगर कोई विशेष परिस्थितियां हो तो वो पाँच वर्ष तक के लिए भी कर अपना आवेदन देकर वहाँ पर रह सकती है। शक्ति सदन में निवासरत महिलाओं को आश्रय, पोषण, वस्त्र, चिकित्सा सुविधा, कानूनी सलाह और स्वावलंबी बनाने हेतु व्यावसायिक प्रशिक्षण भी दिया जाता है। प्रदेश में वर्तमान में तेरह जिलों में अशासकीय संस्थाओं द्वारा चौदह शक्ति सदन संचालित किए जा रहे हैं। याद रखना, मध्य प्रदेश में कितने शक्ति सदन हैं? मध्य प्रदेश में चौदह शक्ति सदन हैं। कितने जिलों में चलाए जा रहे हैं? तेरह जिलों में चलाए जा रहे हैं। किन संस्थाओं के माध्यम से? अशासकीय संस्थाओं के माध्यम से। याद रखना कितने शक्ति सदन हैं? चौदह हैं। कितने जिलों में चलाए जा रहे हैं? तेरह जिलों में। किन संस्थाओं के माध्यम से? अशासकीय संस्थाओं के माध्यम से। कितने दिन समय तक रह सकती हैं महिलाएं? तीन तो उनका है ही, लेकिन अगर विशेष परिस्थिति हो तो पाँच समय पाँच साल तक भी रह सकती है। ये देखो, ये शक्ति सदन है पूरे चौदह। कहाँ कहाँ है आप देख सकते हैं। उज्जैन में है, जबलपुर में है, बैतूल में है, छिंदवाड़ा में है, मंडला में है, ग्वालियर में है, इसके बाद भोपाल में है, भोपाल में दो हैं, खंडवा में है, होशंगाबाद में है, मुरैना में है, छतरपुर में है, बालाघाट में है और राजगढ़ में है। ये इनके जो प्रधान नाम है, इनके पद हैं जो जाना चाहता है उस, उस क्षेत्र में विशेष में महिला कोई पीड़ित नहीं है तो इनसे संपर्क करके यहाँ पे रह सकता है। तो ये पूरे शक्ति सदन है, ये नाम भी आपको एक बारी जिलों कौन कौन से ज़िले में है ये याद रखना है। तो टोटल कितने महिला शक्ति सदन है? चौदह सदन है और कितने ज़िलों में है? तेरह ज़िलों में है, है ना। भोपाल में दो हैं, एक रोहित नगर पर है और एक प्रोफेसर कॉलोनी में है, ये भोपाल में है। तो याद रखना शक्ति सदन कितने हैं मध्य प्रदेश में? चौदह हैं।
अगला है आंगनवाड़ी सह पालना, ये भी एक उसी के अंतर्गत आता है सामर्थ्य उपयोजना में। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय झूला घर को बंद कर दिया गया और राष्ट्रीय झूला घर को बंद करके क्या बनाया, आंगनवाड़ी सह पालना के नाम से नवीन योजना आरंभ की है। याद रखिएगा, राष्ट्रीय झूला घर योजना को बंद किया गया और राष्ट्रीय झूला घर योजना को बंद करके किस नाम से एक नई योजना आरंभ की गई है, तो आंगनवाड़ी सह पालना के नाम से नवीन योजना आरंभ की गई। इसका उद्देश्य क्या है, कामकाजी महिलाओं को रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देना। मतलब जितनी भी काम करने वाली महिलाएं हैं वो बच्चों के कारण अगर अप, अपना खुद का आर्थिक सशक्तिकरण नहीं कर पा रही, कहीं जॉब करने नहीं जा पा रही हैं, तो बच्चों को आंगनवाड़ी में छोड़कर वो जा, जॉब पर जा सकती हैं। तो उन कामकाजी महिलाओं को रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए इसको आरंभ किया गया। कामकाजी महिलाओं के छः माह से छः वर्ष तक के बच्चों को देखभाल सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। बच्चों के स्वास्थ्य पोषण स्थिति में सुधार भी किया जाता है तथा उद्देश्य इनका उनके सर्वांगीण विकास को बढ़ावा देना। आंगनवाड़ी जो सह पालना है उसके संचालन के लिए एक कार्यकर्ता तथा एक सहायिका का प्रावधान है। आंगनवाड़ी जो सह पालना बनाए हैं उनके लिए हर हर एक जो सह पालना है उसके लिए एक कार्यकर्ता होगी और एक सहायिका होगी, ये प्रावधान किया गया है किसमें, आंगनवाड़ी सह पालना में, याद रखिएगा। अगला है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। प्रधानमंत्री जो मातृ वंदना योजना है वो मिशन शक्ति योजना की संबल योजना के अंतर्गत आती है। किसके अंतर्गत? मिशन शक्ति योजना की संबल योजना के अंतर्गत आती है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। ये कब आरंभ की गई थी? ये आरंभ की थी 1 जनवरी 2017 से। प्रदेश के समस्त जिलों में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत संचालित है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से याद आया कि ये वाला अधिनियम आपके सिलेबस में है और हमने हमारा जो पेड ग्रुप है सुपरवाइज़र का, जो हमारा ऑनलाइन ग्रुप है, वहाँ मैंने इसकी पूरी की पूरी धाराएं, पूरे अध्याय बच्चों को पूरा ट्रिक द्वारा याद करवा दिया है। हमारे जो स्टूडेंट हैं, ग्रुप के स्टूडेंट हैं, वो इस अधिनियम को बहुत अच्छे से रटे हुए हैं, ट्रिक द्वारा उनको याद करवाई है एक एक धारा। तो इसकी कोई भी धारा अगर उनसे पूछ ली जाएगी, इसके तहत जितने भी फैक्ट हैं, कितना किलो अनाज दिया जाता है, पर प्रत्येक परिवार कितना दिया जाता है, इसके इसमें मेन लोग कितने होते हैं, सदस्य कितने होते हैं, सारा कुछ जितना भी इसके फैक्ट बनते हैं सारा कुछ हमने कवर करवा दिया है। तो इसी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत प्रधानमंत्री मातृ योजना जो है संचालित है। मिशन शक्ति के सामर्थ्य के अंतर्गत प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना स्वरूप में परिवर्तन करते हुए नवीन प्रावधान के अनुसार 1 अप्रैल 2022 से इसको संपूर्ण भारत में लागू किया गया। योजना का क्रियान्वयन जो है भारत सरकार द्वारा संचालित पोर्टल है एक, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना सॉफ्ट, इसके माध्यम से किया जा रहा है।
फ्रेंड्स, ये हमारा महिला सुपरवाइज़र का पैकेज है, आप देख सकते हैं। इसमें टोटल आपको सेवन बुकलेट मिलेंगी। पहली पोषण एवं स्वास्थ्य की, दूसरी योजना एवं संस्था की, तीसरी गणित तर्क शक्ति कंप्यूटर, चौथी शिशु की प्रारंभिक देखभाल एवं शिक्षा, पांचवी जो है वो तीन हज़ार प्लस एमसीक्यू का वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, छठी नियम अधिनियम और विकास शारीरिक संरचना है, और जो सातवीं बुकलेट है, सेवेंथ जो वॉल्यूम है उसमें एक हज़ार वॉल लाइनर है। बहुत ही शानदार ये हमारी बुकलेट है और बहुत ही शानदार हमारे ये क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार ये नोट्स हैं, हैंड रिटन है, बहुत इजी लैंग्वेज में इनको कवर किया है। अगर आप इनको ऑर्डर करना चाहते हैं तो इस नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करके आपको अपना एड्रेस फुल भेजना है। अगर आप गांव में रहते हैं या आउट ऑफ एमपी रहते हैं तो आपका कुरियर चार्ज हंड्रेड से ज़्यादा लगेगा। अदरवाइज़ किसी ज़िले में रहते हैं, तहसील में रहते हैं तो आपका हंड्रेड कुरियर चार्ज ही लगता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, ये सेवन बुकलेट के साथ हम आपको एक ग्रुप प्रोवाइड कराते हैं व्हाट्सएप का, एक टेस्ट ग्रुप टेलीग्राम पर और एक पीडीएफ ग्रुप दी जाता है टेलीग्राम पर। यहाँ पे तीनों में बहुत शानदार तैयारी करवाई जा रही है। कोई भी कठिन टॉपिक हो उसको सरल तरीके से ट्रिक द्वारा कवर कराया जाता है। डेली रात को क्लासेस होती हैं, डेली रात को टेस्ट होते हैं दस बजे से। यदि कोई कठिन टॉपिक होता है तो पहले उसको तैयार करवाया जाता है, फिर उसका टेस्ट लिया जाता है। डेली का एक टारगेट आपको दिया जाता है कि ये आपको करना ही है। अगर आप निष्क्रिय बैठे हों तो आपको सक्रिय किया जाता है कि आपको ये पढ़ना ही है। कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अगर आप सोचेंगे कि आ, मैं मार्केट से कोई एक बुक उठा लूँ और आप उस तो मार्केट से आप पांच बुक भी ले आएंगे और पांचों बुक में भी आप कोई टॉपिक ढूंढेंगे तो आपको को हर बुक्स में अलग अलग, किसी बुक में कुछ एक चीज़ ज़्यादा होगी, दूसरी चीज़ कम होगी और पूरा टॉपिक कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि टॉपिक ही इस प्रकार के हैं ना कि एक बुक में कोई भी संपूर्णता नहीं डाल सकता है। यही कारण है कि हम अपने नोट्स के साथ ग्रुप प्रोवाइड भी कराते हैं। ग्रुप में बहुत शानदार तैयारी कराई जा रही है। एक एक टॉप के एक एक टॉपिक के हज़ारों हज़ारों एमसीक्यू करवाते हैं। हमारी जो आपको ये एमसीक्यू की ये जो बुकलेट मिलती है आपको हमारे नोट्स के साथ, इसमें तीन हज़ार प्लस एमसीक्यू है। मार्केट की बुक्स में आप देखेंगे कि एमसीक्यू की अगर बुक अगर मिल रही है तो उसमें मैथ्स और रीजनिंग ही बहुत सारी, कंप्यूटर मैथ्स रीजनिंग के ही प्रश्न भर डाले और मैथ्स का अगर आप आ, किसी कोई भी सॉल्यूशन करेंगे, किसी भी सम्स को सॉल्व करेंगे तो वो आधे से एक पेज उसी में भर जाता है। हमने अपने इन तीन हज़ार एम सी क्यू में मैथ के प्रश्न नहीं डाले हैं। मैथ्स के लिए जो अलग बुकलेट है उसमें ही आपको मॉडल सेट मिलेंगे। इनमें हमने पूरा का पूरा जो थ्योरी वाला पार्ट है, पोषण वाला पार्ट है, बाल विकास, रोग, टीकाकरण, ये वाला जो अधिनियम वाला पार्ट है उसको पूरा कवर किया है। तीन हज़ार प्लस एम सी क्यू का ये प्रैक्टिस सेट आपको मिलेगा। ये पूरी सेवन बुकलेट आपको मिलेंगी, साथ में डेली टेस्ट भी आपको मिल रहे हैं। आपको कहीं से टेस्ट सीरीज़ नहीं लगाना है, हम सारा कुछ अवेलेबल आपको करा रहे हैं। हम आपको टेस्ट सीरीज़ भी दे रहे हैं, हम आपको डेली टॉपिक की पीडीएफ भी ऑनलाइन दे रहे हैं, हार्ड कॉपी भी दे रहे हैं। कोई अगर बुक से पढ़ना चाहता है तो उसको बुक्स भी मिल रही हैं, उसके घर पे आएंगी। कोई अगर पीडीएफ से पढ़ना चाहता है तो उसको पीडीएफ भी मिल रही है। किसी को कोई टॉपिक कठिन लगता है तो हम उसकी ट्रिक द्वारा भी करा, कवर करा रहे हैं। कोई करंट में कोई रोग आता है, करंट में कोई वैक्सीन बनती है, करंट में कोई महिला बच्चों से संबंधित कोई एक्ट आता है, सारा का सारा हम कवर करा रहे हैं। तो ये सारा का सारा आपको मिल रहा है केवल चौदह सौ निन्यानवे में। लेकिन अगर आप हमारी ये बुक्स नहीं लेना चाहते हैं, बुक्स आपने ले ली हैं, पाँच सात जगह से ले रखे हैं, तो आप हमारे ऑनलाइन ग्रुप से जुड़ जाइए। ऑनलाइन ग्रुप में ही आपको इतना शानदार मटेरियल मिल रहा है, वो कहीं नहीं मिलेगा। हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन का हमारा ये पैकेज है। अधिनियम हो, धाराएँ हो, ये सारा ट्रिक द्वारा कवर है। डेली TOPIC WISE आपको टेस्ट मिलेंगे, डेली पीडीएफ मिलेंगी, सारी जो परिभाषाएं हैं बाल विकास की हो चाहे प्रबंधन की हो, ट्रिक द्वारा याद है। आईसीएमआर रिपोर्ट को हम चाहे 2020 वाली हो चाहे 2024 वाली हो, सारा का सारा इसको ट्रिक द्वारा याद करवाएंगे। जैसा कि मैंने ऊपर बताया कि आज ही हमने हमारे स्टूडेंट को विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन सी पूरा का पूरा याद करवा दिया है। ऐसे हर एक चीज़ पूरा याद करवाया जाता है। ग्यारह हज़ार एक प्रश्नों का हमारा एक प्रश्न बैंक बन रहा है, जिसकी वीडियो भी करवा चुकी हूँ, वो भी यहाँ पे फ्री दी जाएगी। यूट्यूब की सारी पीडीएफ फ्री दी जाएंगी। परीक्षा तक चालीस हज़ार प्रश्न तैयार करवाएंगे। अगर आप घर पर नोट्स मंगाते हैं तो ये सारा जो पैकेज इनके बारे में बता रही हूँ सारा आपको फ्री मिलता है। अगर आप नोट्स नहीं मंगाना चाहते हैं तो सात सौ निन्यानवे में आप हमारा ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। गणित के भी प्रश्न हम ट्रिक द्वारा करवाएंगे। ये इस प्रकार की ये बुकलेट है, ये पूरी सेवन बुकलेट मिलती हैं तेरह सौ निन्यानवे प्लस इसमें कुरियर, जिसमें पांच थ्योरी की, एक वस्तुनिष्ठ और एक वन लाइनर बुकलेट आपको दी जाती है। तो अगर आप हमारे ये नोट्स लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर हमारा ये दिया है। जैसे ही आप हमें व्हाट्सएप करेंगे आपको बोलना है कि हमको नोट्स लेना है, या आपको बोलना है कि हमको ये सेवन बुकलेट परचेस करना है, या आपको हमारे ग्रुप से जुड़ना है। अगर आपको बुक्स भी मंगवाना है तो आपको अपना एड्रेस देना पड़ेगा, और अगर आपको ऑनलाइन जुड़ना है केवल तो आपको पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे ही पेमेंट करेंगे हम तुरंत आपको जोड़ देंगे और आपको तैयारी स्टार्ट हो जाएगी। पुरानी जितनी पीडीएफ है वो भी आपको हमारे ग्रुप में मिल जाएगी। अब हम बात कर रहे थे प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की। ये भी छत्तीसगढ़ सुपरवाइज़र में मैंने आपसे बोला, जब मैंने ये योजना देखी तो मुझे यही हुआ कि मैंने छत्तीसगढ़ सुपरवाइज़र का आपको पेपर करवाया था, उस पेपर में भी यहीं से ही सीधे सीधे प्रश्न उठाए गए थे, तो आपके पेपर में भी यहीं से प्रश्न उठाए जाएंगे। तो प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना कब आरंभ हुई? 2017 में। ये जो सामर्थ्य योजना है, मिशन शक्ति योजना है, मिशन शक्ति योजना दो योजना में बटी, एक तो संबल एक सामर्थ्य। तो ये सामर्थ्य योजना का भाग है। इसमें क्या उद्देश्य है इस योजना का, मातृ वंदना योजना का? गर्भवती महिलाओं को मजदूरी की हानि की आंशिक क्षतिपूर्ति के रूप में नगद प्रोत्साहन देने के साथ साथ द्वितीय प्रसव पर बालिका जन्म को प्रोत्साहन करना। यदि पहला बच्चा होगा तो पाँच हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी, दूसरे बच्चे पर छः हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। कंडीशन बस ये है कि महिला बच्ची होने चाहिए। प्रावधान क्या है? प्रथम प्रसव राशि पाँच हज़ार रुपये कितनी किस्तों में दी जाएगी? दो किस्तों में प्रदान की जाएगी। दूसरी प्रसव बालिका जन्म पर छः हज़ार रुपये लाभ एक किस्त में दिया जाने का प्रावधान है। मतलब छः हज़ार रुपये का लाभ कितने बार एक ही किस्त में दे दिया जाएगा और पहला बच्चा होगा तो पाँच हज़ार रुपये का लाभ दो किस्तों में दिया जाएगा। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था सुपरवाइजर में। पात्रता क्या है इसमें? एस सी एस टी वर्ग की महिलाएँ इसमें पात्र होंगी। इसके अलावा 40 प्रतिशत पूर्णतः दिव्यांग महिलाएँ इसमें पात्र होंगी। गरीबी रेखा वाली राशन कार्डधारी महिलाएँ इसमें पात्र होंगी। आयुष्मान भारत के अंतर्गत अगर प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की जो पात्र महिला हैं वो इसमें प्राप्त होंगी। जिनके पास ई श्रम कार्ड है वो महिलाएँ इसमें पात्र होंगी। किसान सम्मान निधि की योजना के अंतर्गत जो महिलाएँ लाभ पा रही हैं वो भी इसमें पात्र होंगी। आठ लाख प्रति वर्ष से कम पारिवारिक आय वाली महिलाएँ, गर्भवती एवं धात्री आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका एवं आशा, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत राशन कार्ड रखने वाली महिलाएँ इसमें पात्र होंगी। तो ये इस योजना की पात्रता है। पात्रता भी आपको याद रखना है क्योंकि पात्रता से संबंधित क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। इस योजना की उपलब्धि क्या है? 2023-24 में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के अंतर्गत छः लाख इकसठ हज़ार दो सौ छब्बीस हितग्राहियों का पंजीयन किया गया है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश राष्ट्रीय स्तर पर पहले पाँच वर्षों से लगातार प्रथम स्थान पर आ रहा है। ये भी आपसे पूछ सकते हैं कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में प्रथम राज्य कौन आया है, तो हमारा मध्य प्रदेश आया है। अगला है वन स्टॉप सेंटर। ये जो वन स्टॉप सेंटर है ये मिशन शक्ति योजना की संबल योजना के अंतर्गत आता है। वन स्टॉप सेंटर को सखी के अंतर्गत भी बोल सकते हैं। सभी प्रकार की हिंसा से पीड़ित महिलाओं को आश्रय एवं पुलिस डेस्क ये प्रदान करता है। इसमें वन स्टॉप सेंटर, उषा किरण अनुभव सेंटर, चिकित्सा एवं परामर्श सुविधाएँ आदि दी जाती हैं। एक ही छत के नीचे हिंसा से पीड़ित महिलाओं एवं परिवारों की सहायता करना इसका वन स्टॉप सेंटर का मुख्य उद्देश्य है। पीड़ित महिलाओं ग्रामीण आपातकालीन एवं गैर आपातकालीन सहायता दी जाती है, जैसे चिकित्सा, विधिक, मनोवैज्ञानिक परामर्श आदि के इसमें वन स्टॉप सेंटर में। इसमें कौन सी महिलाएँ इसमें पात्र हो जाएंगी? तो हिंसा से पीड़ित महिलाएं जिनमें 18 वर्ष से कम उम्र की लड़कियां भी शामिल हैं को सहायता प्रदान की जाती है। 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों की सहायता का प्रावधान लैंगिक अपराध से बच्चों का संरक्षण अधिनियम 2012 एवं किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अंतर्गत जो किशोर वयस्क हैं उनको भी इस वन ये जो वन स्टॉप सेंटर है उसमें सहायता प्रदान की जाती है। वन स्टॉप सेंटर ये देख रहे हैं, ये हमारे मध्य प्रदेश के हैं। मध्य प्रदेश में लगभग सत्तावन वन स्टॉप सेंटर हैं, सत्तावन वन स्टॉप सेंटर हैं मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये भी जो मिशन शक्ति योजना है उसकी संबल योजना में आती है। घटते लिंगानुपात की समस्या को देखते हुए भारत सरकार द्वारा 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना आरंभ की गई। वर्तमान में ये प्रदेश के समस्त जिलों में क्रियान्वित है। फ्रेंड्स, आपके लिए एक क्वेश्चन है कि एक पंख योजना आई थी, पंख योजना की शुरुआत कब की गई थी? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत ही पंख योजना आई थी। पंख योजना की शुरुआत कब की गई थी? आप लोग मुझे ये कमेंट बॉक्स में बताएंगे। योजना का उद्देश्य क्या है? सामाजिक लिंग समाप्त करना, बालिका का विकास एवं संरक्षण करना, बालिका की शिक्षा एवं सहभागिता सुनिश्चित करना, जेंडर आधारित भेदभाव को मिटाना। इसमें क्या होता है, 918 से कम एसआरबी वाले जिलों के लिए, मतलब जिनका लिंगानुपात नौ अठारह नौ सौ अठारह से कम है, उनके लिए 40 लाख, 918 से नौ सौ बावन लिंगानुपात वाले जिलों के लिए 30 लाख तथा नौ सौ बावन से अधिक लिंगानुपात वाले जिलों के लिए 20 लाख प्रतिवर्ष राशि का प्रावधान है। योजना के अंतर्गत लगभग 15 करोड़ प्रतिवर्ष प्रतिवर्ष बजट का प्रावधान भी किया गया है। योजना के अंतर्गत क्षमता वर्धन, व्यवहार परिवर्तन, संचार प्रतिभागिता, पुरस्कार एवं सम्मान, नवाचार की गतिविधियां भी इसमें शामिल की गई हैं, जो भारत सरकार द्वारा सुझाए गए कैलेंडर के अनुसार है। ये देखो, क्योंकि शिफ्टों में एग्ज़ाम है इसलिए आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि ये जो कितनी कितनी राशि का प्रावधान कितने कितने लिंगानुपात के लिए किया गया है, तो ये आपको याद रखना है। अगला है मध्य प्रदेश में महि अब ये आता है कि जो हेल्पलाइन नंबर मध्य प्रदेश में चल रहा है वो कब से चल रहा है, कहाँ से संचालित किया गया, ये भी संबल योजना के अंतर्गत है हेल्पलाइन। तो मध्य प्रदेश में महिला एवं बाल विकास कंट्रोल रूम का जो संचालन हुआ था, जिसके तहत ये महिला जो हेल्पलाइन आरंभ की गई थी, महिलाओं को किसी भी तरह की अगर दिक्कत है तो वन एट वन पर या एवं चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर 1098 है। तो अगर महिला को कोई समस्या है तो वो 181 पर कॉल कर सकती हैं, और बच्चों को समस्या है तो 1098 पर कम कर सकती हैं। कब से आरंभ हुआ? तो मध्य प्रदेश में महिला एवं बाल विकास कंट्रोल रूम का संचालन 1 सितंबर 2022 से भोपाल के होशंगाबाद रोड पे मिसरौद पर एक कैपिटल मॉल है, उसकी तीसरी मंजिल का कक्ष क्रमांक 316 है, जहां पर ये महिला बाल विकास कंट्रोल रूम का संचालन किया जा रहा है। और इसके लिए आपको कौन सी हेल्पलाइन नंबर दिया जाता है? 181 और एक हज़ार अंठानवे दिया जाता है। महिला महिला हेल्पलाइन 181 का संचालन 1 मार्च 2020 से, और जो जो चिल्ड्रनों का है, बाल बच्चों का है, उसका control room capital mall Bhopal में सीएम हेल्पलाइन एक के बैक एंड पर किया जा रहा है। किसी भी प्रकार की हिंसा से प्रभावित महिलाओं को 24 घंटे सातों दिवस सहायता प्रदान की जाती है। संकट या कठिन परिस्थिति में कोई भी महिला अथवा 18 वर्ष से कम उम्र का बच्चा अथवा उनकी ओर से कोई भी व्यक्ति एक सौ इक्यासी या एक हज़ार अंठानवे या सौ बटे एक सौ बारह पर कॉल कर सकता है। उक्त तीनों हेल्पलाइन टोल फ्री हैं। या तो 112 पे कर दे, 100 नंबर पे कर दे, एक सौ इक्यासी पर कर दे या एक हज़ार अंठानवे पे कर दे। ये सारे ही नंबर महिलाओं से जुड़े हुए हैं। महिला हेल्पलाइन एक सौ इक्यासी पर प्राप्त होने वाले कॉल्स को कॉल रिस्पॉन्डर द्वारा कॉल की प्रकृति के आधार पर उन्हें आपातकालीन अगर सेवा है, अगर आपातकालीन स्थिति है तो डायल हंड्रेड पर ट्रांसफ़र कर देती हैं और अगर गैर आपातकालीन सेवा है तो वन स्टॉप सेंटर पर प्रेषित कर दिए जाते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा पूरा मिशन शक्ति योजना। मिशन शक्ति योजना के अंतर्गत ये सारी योजनाएं आती हैं और ये सारी की सारी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनको बहुत अच्छे से आपको कर लेना है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे बुक्स लेना चाहते हैं, हमारे ऑनलाइन ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, डेली टेस्ट देना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा। मेरा व्हाट्सअप नंबर ऊपर लिखा हुआ है six two six zero one nine zero nine double four, साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिखा हुआ है। इसके पहले की पुरानी योजनाएं भी आप योजना के पुराने पार्ट में देख सकते हैं। Okay friends, thank you.